हेलो एवरीवन, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप लोगों का आपके अपने YouTube channel maths by Abhinav Rajput में। तो फाइनली SSC CGL 2024 का जो प्री है वो ओवर हो चुका है, अब बारी है मेंस की। ओके, तो आज हम लोग मेंस के बारे में बात करने वाले हैं और आप कह सकते हो इसको स्ट्रेटेजी है। आजकल बड़ा नेगेटिव वर्ड लेते हैं स्ट्रेटेजी को कि फिर स्ट्रेटेजी लेके आ गया, but trust me this is a very positive word. Okay, unless and until कि आप ना uh, बहुत लोगों को फॉलो करते हो, अगर आप किसी एक या दो को फॉलो करो और एक को भी फॉलो करो ना तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। ट्रस्ट मी, हमने भी किसी को फॉलो किया था, ठीक है, हमें भी बहुत लोग फॉलो कर रहे हैं और रिजल्ट आ रहा है पिछले कई सालों से, ठीक है। मैं इवन दो हमारा चैनल नया है, लेकिन ये काम जो स्ट्रेटेजी वाली है या जो गाइड करने वाला काम है, जो भी SSC का सिलेक्टेड बच्चा है, नो मैटर उसका यूट्यूब चैनल हो या ना हो, वो करता रहता है। ओके, मैं देखता हूँ आस पड़ोस में, हमारे ऑफिसेस में या फिर मेरे ऑफिस में बहुत सारे डिविजनल अकाउंटेंट ट्रेनिंग के लिए आते हैं, मैं उन सब से बात करता रहता हूँ और वो सब के सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी को प्लानिंग और स्ट्रेटेजी बता ही रहे होते हैं। तो this a very positive words, इसको नेगेटिव में लेने की जरूरत नहीं है। तो आज हम लोग बेसिकली uh, सारे सब्जेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। पहले मैंने सोचा था वन बाय वन लाऊं, लेकिन फिर मैंने सोचा एक साथ ही मैं आपको सारा दे दूं, तो वीडियो की लेंथ हो सकती है लंबी हो, हो सकती है हो, लंबी हो। इसमें हम लोग MATHS, Reasoning, जीके और इंग्लिश के बारे में बात करेंगे। यही नहीं, मैं आपको सारे सोर्सेज दे दूंगा, सारे सोर्सेज कहां से पढ़ना है, ठीक है, बैच लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, सब कुछ सब कुछ फ्री में मैं आपको बता दूंगा जो आप तैयारी कर सकते हो। और यकीन मानो अगर आप इसे फॉलो कर लेते हो तो आप इजीली इजीली मैं बता रहा हूं, क्योंकि आपने प्री किया है, आप 340 प्लस ला सकते हो, ठीक है। बट एक चीज ध्यान रखना, 340 प्लस लाने के लिए ना आपका पर्सनल जो आ, क्या बोलते हैं उसको, टेक्निक है, टेक्नोलॉजी है, मेहनत है, वो ज्यादा वर्क करेगा रेदर देन स्ट्रेटेजी। आपको उसको फॉलो भी करना होगा, ओके, उसे आपको फॉलो भी करना होगा, तभी आप ला पाओगे, ठीक है। हम वन बाय वन बात करेंगे, ओके। सबसे पहले बहुत बच्चे पूछते हैं सेफ स्कोर क्या रहने वाला है। देखो, according to me cut off जो जाएगा वो 130 टू 140 के बीच में जाएगा, ओके। इसके बीच में कुछ भी लाई कर सकता है। तो किसको तैयारी करनी चाहिए? मैंने पहले भी बोला है 120 प्लस। तो एक बच्चा बोलता है सर क्यों मजे ले रहे हो स्टूडेंट का। मैं आपको बता रहा हूं, हर साल ना नॉर्मलाइजेशन में ना जो मैक्सिमम मार्क्स बढ़ता है ना वो 20 से 25 बढ़ता है। तो किसी ना किसी कट ऑफ का 120 वाले बच्चे का नंबर 145 बनेगा ही बनेगा। तो you never know कौन सा टफ है कौन सा इजी है। मैं बता रहा हूं, आप कोई नहीं बता सकता कि कौन सा शिफ्ट इजी आया था कौन सा डिफिकल्ट आया था, अनलेस एंड अनटिल की आंसर की या रिजल्ट आ जाए, ओके। तो 130 से 140 के बीच में कट ऑफ रहना वा, रहने वाला है और आंसर की में सबका नंबर बढ़ेगा जरूरी नहीं है, बहुतों का घटेगा भी, ठीक है। बट मैं बोल रहा हूं किसी को भी 120 प्लस हो आपको तैयारी कर लेना चाहिए, किसी ना किसी एक शिफ्ट का तो घटता है, बहुत अच्छे से घटता है, ठीक है। अभी देखो कुछ चीजों के बारे में हम बात करेंगे।
जो आपको पता होना चाहिए तैयारी करने से पहले, तैयारी स्टार्ट करने से पहले। देखो सबसे पहले you have 75 days left, almost 75 days, ये मैक्सिमम मान के चलो। मैं अभी मान के चल रहा हूं 8-10 दिसंबर के करीब पेपर होगा, ठीक है, 10 दिसंबर के आसपास पेपर होगा। आपके पास 75 डेज बचे हुए हैं and 75 days is not enough, not enough for a beginner, but you are not a beginner, you are the one जो SSC CGL 2024 का प्री क्लियर किया है, ठीक है। आपके पास 75 दिन है, मैं बता रहा हूं आज से 75 दिन है। रिजल्ट आने में कम से कम आपको 20-30 दिन लगेंगे। आंसर की के बाद 20-30 दिन। क्या 30 दिन आप बैठोगे? अगर आप बैठोगे तो आपका सिलेक्शन वैसे ही नहीं हो रहा, बल्ले बल्ले करो, ठीक है, घर बैठो आराम से। तो आपके पास 75 दिन है, अगले 75 दिन में लग जाओ, do not wait for answer key और फाइनल रिजल्ट, जस्ट स्टार्ट, ठीक है। एक चीज और ध्यान रखना है, you have cleared your prelims. मैं क्यों लिख रहा हूं कि आपने प्रीलिम्स क्लियर किया, और इस चीज को अगर आपने देखा होगा तो मैं बहुत बोल्ड कर रहा हूं, इस चीज को बहुत ही ज्यादा बोल्ड कर रहा हूं। क्यों भैया? क्योंकि बच्चे भूल जाते हैं कि भैया आपने प्रीलिम्स निकाला है और आप बिगिनर्स की तरह करना स्टार्ट कर देते हो। क्या करते हो आप? एक कोर्स ज्वाइन कर लेते हो, ठीक है। मैं आपको एक सिंपल सा एक लॉज वो बता रहा हूं, ठीक है। अगर आप कोई भी कोर्स लेते हो ना, एटलीस्ट जो उसका ड्यूरेशन होगा ना वो 150 प्लस आवर्स है। It's not only about maths. आप Reasoning लोगे 100 प्लस, इंग्लिश लोगे 150 प्लस, जीके लोगे सर हर सब्जेक्ट मिला दोगे तो 200 प्लस हो ही जाएगा। तो 150, 250, 400, 600 प्लस घंटे, 600 प्लस। आप बोलोगे सर आप बढ़ा चढ़ा के बता रहे हो, ठीक है 300 कर दें। अब बताओ सब मिला के, सब मिला के क्या कोई आपको 300 घंटे से कम का कोर्स करवा सकता है? नहीं। The right answer is no. मैंने मिनिमम लिया 300। अगर आप 75 दिन रोज चार चार घंटे पढ़ते हो ना, सिर्फ वीडियो देखते हो, क्लासेस देखते हो ना, रोज चार चार घंटे, तब जाके 75 डेज लगेंगे आपको सिलेबस करवाने में। और मैं बता रहा हूं 300 घंटे में तो सिलेबस कोई नहीं करवा पाएगा। आप सोचो रोज अगर आप चार घंटे वीडियो की क्लास में ही लेते हो, वीडियो देखने में लगाते हो, चार घंटे का पांच घंटे मान लो, तो फिर आप खुद से प्रैक्टिस कहां करोगे? तो ये सोचने वाली बात है, थोड़ा सा देख लेना, आपको इस लॉजिक के अकॉर्डिंग जाना। और ये मैं मिनिमम बता रहा हूं, ये मिनिमम बता रहा हूं, ठीक है। मैंने अभी एक टीचर का देखा था, आ, उन्होंने पूरा शेड्यूल डाला है और आप मानोगे नहीं, सुबह आठ बजे से लेकर रात में ग्यारह बजे तक उन्होंने शेड्यूल ही डाला है। ऐसे बहुत सारे चैनल्स है, मतलब जो बड़े बड़े कंपनीज है, कंपनीज की बात कर रहा हूं मैं, मैंने देखा वो शेड्यूल ही डाल रहा है। अरे बच्चा क्या करेगा? खुद से नहीं पढ़ोगे तो नहीं होगा, खुद से नहीं पढ़ोगे तो नहीं होगा। You know the basics of mathematics, तो आपको फिर से टाइप वाइज करने के लिए जर, की जरूरत नहीं है, आपको बेसिक्स ऑलरेडी आता है। You just need to refine your technique. आप अपने टेक्नोलॉजी टेक्निक को ना रिफाइन करो और ज्यादा प्रैक्टिस करो, ठीक है। ध्यान रखना कोई भी जो बैच होगा ना वो आपकी स्पीड को हैम्पर करेगा। ऑब्वियस सी बात है, अगर आप छह से सात घंटे रोज बैच में ही देने लग जाओगे तो आपके पास खुद की स्टडी के लिए नहीं होगा, और जब बच्चा खुद से पढ़ता नहीं है ना तो स्पीड नहीं बनता है, ठीक है। एक और चीज, you have other subjects to study. बहुत बच्चे क्या है ना सिर्फ MATHS ही पढ़ते रहते हैं या Reasoning ही पढ़ते रहते हैं, इंग्लिश भी पढ़ते रहते हैं। नहीं भैया, ठीक है, ये मैंने मिनिमम लॉजिक से बताया है। आगे देखो, maths only can not guarantee your selection. देखो मैं MATHS बार बार क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि देखो ऑब्वियसली बात है, मैं MATHS का टीचर हूं और मैं देखता हूं बच्चे ना MATHS पे हद से ज्यादा टाइम देते हैं, तो MATHS अकेला आपको सिलेक्शन नहीं दि, नहीं दिलवाएगा। Giving 12 hours is mandatory. अगर आप 12 घंटे नहीं पढ़ सकते हो तो आप 2025 की तैयारी करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। Mock is the key to selection, previous year is the key, और 50 मॉक्स लगाने हैं मेंस के एटलीस्ट। कहां कहां से लगाने हैं हम इन सब के बारे में बात करने हैं। तो I hope ये सारी चीजें क्लियर होगी। अब हम one by one maths, reasoning, English, GK के बारे में बात करेंगे। तो स्टार्टिंग विद MATHS, तो अगेन देखो MATHS स्टार्ट कर रहे हो तो कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी है। You already knew the basics. मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि टाइप वाइज क्वेश्चन पे मत जाना। ये जो किरण की हमारी बुक आती है, ये वाली बुक देखो, मैं आपको दिखा देता हूं, ये वाली बुक, ओके, इसे बाय मत करना, ठीक है, इसे बाय मत करना। मैं पहली बार मना कर रहा हूं, क्यों? एक तो आपके पास शायद ऑलरेडी होगा, अब इसे करना भी मत, आपने ऑलरेडी इसको किया हुआ है, ठीक है। अब आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप 11,950 क्वेश्चन कर लो, ठीक है। सब्स्टिट्यूट दूंगा मैं, डोंट वरी। आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप चैप्टर वाइज MATHS या Reasoning कर पाओ, ठीक है। Do edit topic first. देखो एडिट टॉपिक कौन कौन सा है, स्टैटिक्स, प्रोबेबिलिटी। ऑलरेडी मैंने वीडियो डाल दिया है, आप जाके देख सकते हो। आपको प्लेलिस्ट जो SSC CGL 2024 Mains का है उसमें देख सकते हो। स्टैटिक्स और प्रोबेबिलिटी विद PDF, ऑलमोस्ट मैंने 100-100 क्वेश्चंस करवाए हैं जो इनफ है, उतने ही क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेना। You can't finish any book, इसीलिए मैंने बुक दिखाया, ठीक है। कोई भी बुक आप 75 दिन में फिनिश नहीं कर सकते हो, ठीक है। Do only mains questions from now onwards from 2011 to 23। अगर आप इतना ही कर लेते हो ना तो ये ऑलमोस्ट 3000 क्वेश्चंस है, 3000 क्वेश्चंस है। अगर आप इतना कर लेते हो तो ये सफिशिएंट है। ये 3000 क्वेश्चंस कैसे करोगे, मैं करवाऊंगा ये सब चीजें, बिल्कुल परेशान मत होना, ठीक है। If you can add add कुछ बैंकिंग के क्वेश्चंस ऐड कर लो, हर चैप्टर के ना 15 15 20 20 बैंकिंग के क्वेश्चंस ऐड कर लो अगर कर सकते हो तो। Again not mandatory, in case paper calculative आया तो उस केस में वो थोड़ा सा सेफ साइड होगा, बट ध्यान रखना ये इजी है, मतलब ये ऑप्शनल है, आप कर भी सकते हो नहीं भी कर सकते हो। Then getting 85 plus is easy in maths and reasoning. देखो 85 प्लस MATHS और Reasoning में ही आ सकते हैं और किसी में नहीं आ सकते। तो 90 में से आप अगर दोनों सब्जेक्ट में 170 नहीं ला रहे हो, आप वैसे ही बहुत लोगों से दूर हो रहे हो, ठीक है। 90 में से 180 में से 170 यहीं से आने चाहिए, ठीक है। 4000 क्वेश्चन का पीडीएफ मैं बता दूंगा कहां से करना है। ये 4000 क्वेश्चन सफिशिएंट है, ये मेंस के हैं सारे, ओके। अभी देखो मेंस की तैयारी कैसे करनी है और क्या सिलेबस है आपका। देखो ये है टीयर 2 का सिलेबस, ठीक है। इसका जो पीडीएफ है ना जो भी मैं अभी बता रहा हूं, ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। टेलीग्राम चैनल पे जाने से पहले डिस्क्रिप्शन में भी ना आपको कमेंट पिंड में इस पोस्ट का जो टेलीग्राम पोस्ट है ना उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके ना आप इसका पोस्ट आ, मतलब ये वाला पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, ये आपको सब कुछ मिल जाएगा। आप देखोगे नंबर सिस्टम सेम है, फंडामेंटल अर्थमेटिकल ऑपरेशन सेम है, अलजेब्रा सेम है, ज्योमेट्री सेम है। ज्योमेट्री में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री मेंस का सिलेबस नहीं है, मेंसुरेशन सेम है, ट्रिग्नोमेट्री सेम है, और ये ऐड हुआ है स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी, ये ऐड हुआ है। तो हमने जो टोटल 21 क्लासेस की थी ना वो अब 20 हो चुकी है। क्यों? क्योंकि मैं इसमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री अब नहीं करवाने वाला हूं, ठीक है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपके सिलेबस में नहीं है, डीआई आपके सिलेबस में नहीं है, ध्यान रखना, ओके। हालांकि नहीं नहीं डीआई तो पूछा जा सकता है क्योंकि स्टैटिक्स और प्रोबेबिलिटी के अंदर आ जाता है वो, ठीक है। तो डीआई आ सकता है लेकिन पिछले दो सालों में नहीं आया है, ओके। तो बेसिकली ये आपका सिलेबस है, ठीक है, ये सिलेबस है, दो टॉपिक ऐड हुए हैं, इतना ही आपको करना है। कहां से करना है देखो, सबसे पहले ना आपको ना सारे जो प्रीवियस ईयर है ना, जो प्रेजेंट वाले प्रीवियस ईयर है ना, उनकी प्रैक्टिस कर लेनी है। जो प्रेजेंट वाले प्रीवियस ईयर है ना उनकी प्रैक्टिस कर लेनी है। फॉर एग्जाम्पल पिछले दो तीन साल में, पिछले दो तीन साल में जब मैं बात करता हूं तो uh, जैसे uh, आप ये बुक ले सकते हो, ठीक है। इसमें क्या है, 123 सीजीएल और सीपीओ के जो ग्रेजुएट लेवल के पेपर्स हुए हैं ना, सिर्फ उन्हीं के हैं। जैसे टीयर वन के 2021 सेट है जो एक ग्यारह अप्रैल से 22 में हुआ था, फिर 22 और 23 का पेपर है, सीजीएल टीयर टू का भी पेपर है, सीजीएल टीयर वन के उनतालीस है, देन सीपीओ पेपर है। तो ये आप ले सकते हो, सेक्शनल वाइज है, देन ये सिर्फ MATHS का है, तो आप 123 सेट है, रोज के दो सेट बगल में रोज लगा सकते हो, ठीक है। अच्छी बुक है, मैं आपको हर उसमें सजेस्ट करूंगा, ये हर सब्जेक्ट का एक सजेस्ट करूंगा सिवाय जीके और जीके का। जीके में शायद इसकी बहुत ज्यादा नीड नहीं होगी, लेकिन MATHS और Reasoning में बहुत ज्यादा नीड है, तो आप ये बुक ले सकते हो और कोई बुक करने की जरूरत नहीं है। अब देखो आपको क्या करना है, वीडियो लेक्चर कौन सा देखना है। तो हमने ना मेंस का एक बैच स्टार्ट किया है यूट्यूब पे, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, 2011 से 24 लिखा हुआ है, बट 23 मान लो क्योंकि 23 तक का ही मेंस हुआ है अभी तक। जितने भी मेंस क्वेश्चन है ना, हमने उसको चैप्टर वाइज में डिवाइड किया है। मैं अभी तक बता दूं आप लोगों को, स्टैटिक्स 100 क्वेश्चंस करवाए हैं मैंने, 100 प्लस, प्रोबेबिलिटी 115 प्लस, then percentage, percentage की वीडियो आपको कल मिल जाएगी, 115 प्लस क्वेश्चंस करवाए हैं। रेशियो, रेशियो में 176 क्वेश्चन है, 176 क्वेश्चंस है 2011 से लेके 24 तक। और अगर मैं ज्योमेट्री के बारे में बात करूं, फिलहाल मैं इतना बता सकता हूं, मैंने ना 350 क्वेश्चंस लिए हैं, 350 क्वेश्चंस, और ये सब की एक वीडियो में आएगी। ये 350 क्वेश्चंस ऐसे हैं जो SSC CGL के मेंस में आए हुए हैं, ध्यान रखना, इसमें से प्री का एक भी क्वेश्चन नहीं है, सारे के सारे मेंस के क्वेश्चन है। अगर आप इतने क्वेश्चंस लगा लेते हो ना, अगर मैं इस बैच के बारे में बात करूं ना, तो इस बैच में ना ऑलमोस्ट 3000 क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, ऑलमोस्ट 3000 क्वेश्चंस करवाए जाएंगे, ठीक है। बट आपको करना क्या है, इसका ना एक शेड्यूल है जो बेसिकली इस ये वीडियो में आपको मिल जाएगा, नीचे एक रिवाइज शेड्यूल करके वीडियो है, उसमें आप देख सकते हो।
ठीक है। इसमें पूरा शेड्यूल डला हुआ है, उसके साथ ना समापन 1.0 देखते रहना है। फॉर एग्जांपल मान लो हमें यहाँ पे परसेंटेज देखना है 27 तारीख को, से आपको कल से ये बैच स्टार्ट करना है, ठीक है। एक शेड्यूल डला हुआ है उसके अकॉर्डिंग है, और ये पूरा शेड्यूल है और शेड्यूल में कोई चेंज नहीं होने वाला है। बहुत बच्चे बोल रहे हैं अक्टूबर में करवा दो, यार कोई सेंस बनता है क्या? 3000 क्वेश्चन आप कैसे करवा सकते हो एक महीने में, ठीक है। खुद को टाइप करना, उसको समराइज करना, प्ले उसमें डालना, रिकॉर्ड करना, शूट करना, मतलब समझ रहे हो, 3000 क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व नहीं कर सकते यार एक महीने में, बैठे हुए ना तो भी, तो भैया थोड़ा मुश्किल है। नवंबर के एंड तक हो जाएगा, ठीक है, या दिसंबर के फर्स्ट वीक मान के चलो, दिसंबर 1 या 2 तारीख तक कंप्लीट करवा दूंगा मैं पूरा, ठीक है। तो बेसिकली कल जैसे आपको परसेंटेज देखना है तो आप समापन 1.0 से देख सकते हो, लिंक आपको इसमें मिल जाएगा। समापन 1.0 से परसेंटेज की वीडियो देख लेना, फिर यहां से स्टार्ट कर लेना। यहां पे आप जब करोगे तो आपको टाइप वाइज क्वेश्चंस मिलेंगे। आप ये समझो कि एक घंटे पंद्रह मिनट की वीडियो में, एक घंटे पंद्रह मिनट की वीडियो में ऑलमोस्ट पिछहत्तर मिनट में ना आप सारे टाइप्स कवर कर लोगे यहां से। तो आपका बेसिक्स क्लियर, क्लियर तो ऑलरेडी है, दिमाग में दोबारा आ जाएगा, रिवीजन डन, देन यहां से आप प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस लगा लेना। ये पीडीएफ भी आपको क्लास के साथ साथ मिलता रहेगा, क्लास अपलोड होगी साथ के साथ पीडीएफ अपलोड होता रहेगा, पीडीएफ में लेट नहीं है। इसका भी पीडीएफ मिल जाएगा, इसमें ऑलमोस्ट हजार क्वेश्चन है पूरे सीरीज में, 36 डेज की सीरीज में, और इसमें 3000 के क्वेश्चन, तो ये टोटल 4000 क्वेश्चन है। ये MATHS के लिए है, ये सफिशियंट है, कोई बैच लेने की जरूरत नहीं है। इस बुक का लिंक आपको इस पीडीएफ में भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। कॉम्बो भी ले सकते हो आप हर सब्जेक्ट का, ठीक है। देन बात करते हैं Reasoning की। देखो Reasoning के लिए एक सिंपल कहता है कि अगर आप 80 से कम नंबर लाते हो ना तो वो बैड स्कोर है, बेकार मार्क्स है 80 से, ठीक है। कुछ टॉपिक्स आपको बैंकिंग के यूज करने पड़ेंगे, कुछ टॉपिक बहुत ज्यादा नहीं, मतलब कुछ टॉपिक्स, ठीक है। कौन कौन से टॉपिक्स, ये जो देख रहे हो ये कंडीशन, सॉरी ये क्रिटिकल थिंकिंग वाले जो टॉपिक्स ऐड हुए हैं ना, प्रॉब्लम सॉल्विंग, इमोशनल इंटेलिजेंस, ये वाले जो क्वेश्चंस है ना, ये आपको थोड़ा सा बैंकिंग के लगा लेने हैं, अदरवाइज SSC का सेम रहेगा। ध्यान रखना Reasoning के लिए sectional mock is the key, ठीक है। मैंने लिखा ना यहाँ पे, हाँ, do sectional mock as much as you can, जितना सेक्शनल मॉक आप कर सकते हो आप कर लेना। ये जो मैंने यहाँ पे हाईलाइट कर रखे हैं ना, these are the chapter जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है, क्योंकि देखो ये सारे आप कर लोगे, सिंबॉलिक हो गया, नंबर एनालॉगी हो गया, फिगर वाले हो गए, ठीक है, काउंटिंग फिगर्स हो गए, क्लासिफिकेशंस हो गए, आप ये सब कर लोगे। कहां दिक्कत आती है, जैसे सीरीज में दिक्कत आती है बच्चे को, सिलॉक्स में दिक्कत आती है, ब्लड रिलेशन में आता है, डायरेक्शन में आता है, पजल्स में आते हैं, तो वो सब के लिए ना मैंने यहाँ पे वीडियोस रिकमेंड किए हैं, ठीक है। ध्यान रखना ये सारे मैंने ही करवा रखे हैं, ये सारे क्वेश्चंस अभी तक मैंने इसमें टोटल आपको छह वीडियोस मिलेंगी, बट इस छह वीडियो में ना ऑलमोस्ट 8 से 9 चैप्टर है। देखो कैसे, पहला वाला जो आपको दिख रहा है वो ब्लड रिलेशन का है।
ठीक है, इसका प्लेलिस्ट का भी लिंक यहां है। पहला आपको ब्लड रिलेशन मिलेगा, then puzzle, order and ranking और सिटिंग अरेंजमेंट, ठीक है, तीन चैप्टर ये है और चार घंटे में तीन चैप्टर्स करवाए हुए हैं। मैं बता रहा हूं इतना रिफाइंड है ना ये, इससे अच्छा मिल नहीं सकता। आप एक बार देख लेना कोई भी chapter. Coding decoding, missing series, syllogisms और डायरेक्शन एंड डिस्टेंस, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करवाए हुए हैं मैंने। एक हमारा इंटेलिजेंस वाला जो होता है ना, जो आ, मतलब इंटरफेरेंस वाला जो आता है, स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, वो बचा हुआ है। मैं कोशिश करूंगा, देखो कोशिश करूंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी मेंस में अभी लगा, लगा हुआ हूं MATHS में, तो टाइम कम मिलेगा। सेक्शनल मॉक यहां से कर लेना, 123 सेट्स आपको Reasoning के करने हैं। मैं बता रहा हूं अगर आप इनकी प्रैक्टिस कर लेते हो तो बहुत नंबर बढ़ जाएंगे आपके, ठीक है, बहुत नंबर बढ़ जाएंगे, ठीक है। इंग्लिश मीडियम, सॉरी ये कॉम्बो है इंग्लिश मीडियम, ये कॉम्बो हिंदी मीडियम है और ये बुक भी है। बुक का भी लिंक मैंने यहां दे दिया है, ओके। बाकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं General Awareness यानी जीके की। देखो, no one can teach you this subject. एक लड़ाई लड़नी है खुद से, जो जीत सको तो तुम्हारी नौकरी और होली में एक जॉब के साथ रहोगे, वरना तो भैया फिर खेलते रहो इधर से उधर, कभी इस पार कभी उस पार, कभी इस पार कभी उस पार, खेलते रह जाओगे, ठीक है। थोड़ा सा ना पागल बनना पड़ेगा जीके के लिए, ठीक है। मतलब अगर आपको जीके पढ़ना है ना तो आपको ना पागल बनना पड़ेगा गलती तरीके से। मैं बता रहा हूं 2016 में ना मैं ऑडिटर बना था, I got only 9 out of 50, मेरे 50 में से केवल 9 नंबर आए थे, ठीक है। हालांकि मेरे बाकी सब्जेक्ट में बहुत अच्छे थे, 50 50 39, लेकिन बहुत अच्छी जॉब नहीं मिली मुझे। जीके में फिर मैंने 2017 में पढ़ा, I got 27। 2018 में अगेन मेरे 27 28 थे, उस समय बहुत थे ये जीके में। तो जीके में ना आपको खूब पढ़ना पड़ेगा, रटना पड़ेगा, बार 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 बार, जितनी बार पढ़ सकते हो आप पढ़ो इसको। जीके के लिए तो बहुत फाइट करनी पड़ेगी, जीके इजी नहीं है, मैं बता रहा हूं। टीचर्स बदलते रह जाओगे लेकिन मंजिल वही रहेगा, आप कभी इधर कभी उधर, अनलेस अनटिल की एक बार आप समझ जाओ कि Lucent is the key, previous year is the key, ठीक है। ल्यूसेंट या कोई भी जीके की एक बुक, मैंने ल्यूसेंट से पढ़ी, मैं इसलिए बार बार ल्यूसेंट कहता हूं। तो ल्यूसेंट एंड प्रीवियस ईयर की कोई भी बुक, ओके, किरण की आती है चैप्टर वाइज, वो ले लेना, ठीक है। इसमें सेक्शनल मॉक का बहुत बड़ा रोल नहीं है। देखो प्रीवियस ईयर रिपीट होता है, उसके लिए मैंने प्रीवियस ईयर बुक बोला है, तो अगर आप चाहो तो अवॉइड कर सकते हो जो मैंने बुक अभी रिकमेंड किया आप लोगों को, उसमें जो जीके वाली बुक है ना वो आप अवॉइड कर सकते हो, उसके बदले ना इनकी जो चैप्टर वाइज बुक आती है ना किरण की, वो बाय कर लेना, ठीक है। अभी देखो सोर्सेस मैं बता देता हूं कैसे कैसे पढ़ना है आपको। अभी देखो ये तो तय है कि आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप कोर्स ले सको। आपको करना क्या है, बुक से पढ़ना है, जितना ज्यादा आप पढ़ सकते हो अपना टाइम बुक से दो, ठीक है। अब जैसे क्या करो, अपने आप को ना जैसे आठ आठ घंटे छह छह घंटे रोज के ना इस पे देना स्टार्ट करो, एक एक सब्जेक्ट पे। मैंने बारह घंटे मिनिमम बोले हैं, चौदह पंद्रह घंटे आपको पढ़ना चाहिए कम से कम अभी मेंस के लिए, ठीक है। देखो मैंने ना फिजिक्स का क्रैश कोर्स, केमिस्ट्री, बायो, तीनों का क्रैश कोर्स का लिंक दे रखा है यहाँ पे।
ठीक है। अब जैसे फिजिक्स पढ़ना है आपको, पहले आप क्रैश कोर्स से वीडियो देख लो, नोट्स वगैरह के चक्कर में मत पढ़ना। आपने पूरा वीडियो देख लिया, देन ल्यूसेंट पढ़ डालो पूरा फिजिक्स, ठीक है। फिर प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस इससे कर डालो, समझ रहे हो? ये आपका स्टेप रहेगा। अगर आप इसे कर लेते हो ना, आई कैन गारंटी आप इजीली MATHS में, सॉरी जीके में 30 प्लस लेके आ जाओगे। और अगर आप 30 प्लस ले आते हो ना जीके में, आप सेलेक्ट हो जाओगे, ये समझ लो। जीके में 30 प्लस अभी भी लाना बहुत टफ है, बहुत टफ है, बहुत बड़ी बात है। लोग बोलेंगे कि आ, अब मेरे आ रहे हैं, पहले नहीं आते थे, अब तो लोगों के 40-40 आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं भैया, ये हवा हवाई बातें हैं। वो उनका हो रहा है जो टॉप पे है, जो इन चीजों को फॉलो करते हैं, ठीक है। बुक का लिंक मैंने दे रखा है, ये Kiran chapter wise है, ठीक है। ये ल्यूसेंट का है, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम, ये आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ठीक है। देन इसकी अगर आपको अगेन चैप्टर वाइज चाहिए होगा 2022 वाला, 2021-22 वाला जो अभी हमने दिखाया था, उसका भी लिंक मैंने दे रखा है, और ये कॉम्बो का है, ठीक है। अब देखो इसके अलावा ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का लिंक है। देन अभी यहां देखोगे, यहां पे आपको पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, अगेन इनका वन शॉट वीडियो है, ये तीनों ही वन शॉट वीडियो है। आप इससे ना एक तरह से आप रिवीजन कर लोगे और फिर बुक से करना, बट ध्यान रखना book is the key, book ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बुक ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अगर मान लो किसी को ल्यूसेंट बोरिंग लगती है तो आप किरण पब्लिकेशन की ले सकते हो, क्राउन की ले सकते हो, नियॉन की ले सकते हो, ठीक है। Then at the end GK में टोटल मैंने नाइन वीडियोज नाइन डाला है, इसमें सारे सब्जेक्ट्स क्लियर है, ठीक है। ये इकोनॉमिक्स का है, ओके, साढ़े पांच घंटे में, ठीक है। ये स्टैटिक जीके है, चार घंटे की वीडियो। और देन करंट अफेयर के लिए ना मैंने चैनल बता दिया है, यहां से आप करंट अफेयर करो, एटलीस्ट 12 से 18 महीने की कर लेना, 12 महीने की तो मिनिमम कर लेना, ठीक है। कंपाइलेशन देखनी है आपको, मतलब 2024 के सारे देख लो, और मैं तो बोलूंगा दो, 2000 दिसंबर वगैरह का भी ना देख लेना, ठीक है। आने वाले दिनों में 10 से 15 दिन बाद, 20 दिन बाद ना मैं एक करंट अफेयर पे फिर से एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। करंट अफेयर पे एक और वीडियो बना दूंगा, उसमें मैं आपको सारे सोर्सेज दे दूंगा, क्योंकि देखो मेरे को ना सिर्फ बोलना अच्छा नहीं लगता कि ये पढ़ लो, वो पढ़ लो, ये पढ़ लो। मैं ना आपको सोर्सेज दे देता हूं कि यहां से जाके पढ़ो। मेरा टाइम खराब होता है, ठीक है, टाइम खराब तो नहीं होता, बहुत प्रोडक्टिव काम है। देखो मेरे लिए ना मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो आप पूरा प्लेलिस्ट देख रहे हो ना, इसे बनाने में ना कम से कम आठ घंटे लगे हैं। मैं रात में ना दो दो बजे सोता हूँ, सुबह छह बजे उठ जाता हूँ, ठीक है। हालांकि मैं सैटरडे संडे को बहुत सो लेता हूँ। सैटरडे संडे को मेरे घर में ना बिल्कुल बैन रहता है, ठीक है, कि कोई जैसे मेरे यहाँ जो मेड भी आती है ना सफाई के लिए, सैटरडे संडे को मैंने बोल रखा है दोपहर में आओ आराम से, सुबह कोई मुझे नींद से नहीं जगाएगा, ठीक है। लेकिन बाकी दिन मैं खूब दबा के मेहनत करता हूँ, सैटरडे संडे को भी करता हूँ, लेकिन आराम से मैं नींद पूरी कर लेता हूँ, तो मैं बीमार नहीं होऊंगा, ठीक है। साथ में मैं एक्सरसाइजेज वगैरह भी, मेडिटेशन वगैरह करता रहता हूँ, तो इतनी दिक्कत नहीं होती है। तो भैया अगर मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, आप आपके लिए कर रहा हूं ताकि आपको ना ढूंढना पड़े, करो ना फिर।
ठीक है। तो ये जीके था। अब देखो इंग्लिश के बारे में बात करते हैं। तो देखो इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है, 135 नंबर का है टोटल आपका। सब कुछ कवर करवा दूंगा इसमें, मैं सब कुछ बता दूंगा कहां से क्या करना है। एक तो मैं आपको, मैंने ना कल यूट्यूब पर, सॉरी टेलीग्राम पे ना एक मनीषा मैम है, उनका प्लेलिस्ट का लिंक भेजा था, उन्होंने एक कोर्स लॉन्च किया 499 में। तो कॉम्प्रिहेंशन पार्ट बहुत अच्छा है जो मनीषा मैम है ना उनका, तो कॉम्प्रिहेंशन के लिए अगर कोई बच्चा चाहे तो वो कोर्स ले सकता है। हालांकि मैंने जो रिकमेंड किया उसका मेन कारण था ना, उसके साथ बहुत सारी किताबें थी, जो उनका पीडीएफ है ना, फ्री पीडीएफ, आपको फुल पीडीएफ एक जगह मिल जाएगा। If you can afford you can buy it, but again it's totally up to you. अगर आप खत्म कर पाओ तो ही लेना, ठीक है। आगे देखो, you know the basics and the portion where you need to work. देखो क्या है, आपको पता है कि कहां आपको काम करना है, कहां आप कमजोर हो इंग्लिश में, कहां आपके नंबर कट रहे हैं, तो यो आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है। अब देखो उस पे काम करो। कॉम्प्रहेंशन, वोकैब और ग्रामर, ये तीन ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। Previous year is the key. Again revise vocab as much as you can, जितना रिवाइज कर सकते हो करो। सारे सोर्सेज दे रहा हूं, इतनी इतनी वीडियो देख लेना बस, इसके अलावा कुछ नहीं करना आपको। जो मैं कर दे रहा हूं ना, अगर इतना कर लोगे ना, ये सफिशिएंट है। देखो पैसेज के लिए PQRS और वोकैब तीनों है, बट इस वीडियो में ना एक्चुअली में पूरा ये जो प्लेलिस्ट है ना, ये 2023 में मेंस के लिए रानी मैम ने बनाया है। तो अगर कोई बच्चा फॉलो करता है इसे तो उसे बैच वैच लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप अच्छे से इसे फॉलो कर लेना। क्लोज टेस्ट के लिए इनकी वीडियो है 17 वीडियो, वो देख लेना। जंबल वर्ड PQRS के लिए 16 वीडियो है प्लेलिस्ट, वो देख लेना। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज है। अगेन प्रीवियस ईयर का सेट तो आपको लगाना ही है, सेक्शनल जितना लगा सकते हो। 125 सेट है, ये सफिशिएंट है, ये जरूर लगा लेना, ठीक है। आगे देखो वोकैब के लिए मैं बोलूंगा अगर आप ले सकते हो तो बुक ले लेना यार, ठीक है। अगर ले सकते हो तो बुक ले लेना, कोई अलग से ब्लैक बुक ले सकते हो, अच्छी बुक है उनकी, अब आप ले सकते हो, ठीक है, अच्छी बुक है, आप ब्लैक बुक ले सकते हो, ठीक है। अभी देखो आगे ग्रामर के लिए ना मैंने कोई बुक रिकमेंड नहीं किया, आपको ऑलरेडी ग्रामर आता है, नहीं आता ये 120 इंपॉर्टेंट ग्रामर रूल्स है, वो आपको पढ़ना है, 120 जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देन एरर के 500 के करीब क्वेश्चन है 10 घंटे में, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के 10 घंटे में करीब 1000 के करीब क्वेश्चन है। अब कितने क्वेश्चन है ये तो आप अंदर जाओगे तो ही दिखेगा, लेकिन 500-600 तो होंगे ही कम से कम। तो ये और ये देख रहे हो, इतना इतना कर लोगे ना आपका दिमाग बैठ जाएगा कि हाउ इट वर्क्स, ठीक है। वॉइस के लिए इनकी 3 घंटे की वीडियो है और नरेशन के लिए देखो, क्योंकि वॉइस और नरेशन ऐड हुआ है, अगेन आपको लिंक मिल दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ क्लिक करोगे सीधा पहुंच जाओगे, ठीक है। यहां बस क्लिक करना है लिंक पे, आप पहुंच जाओगे, ठीक है, वॉइस और नरेशन के लिए। तो इंग्लिश के लिए ना मैंने जितने सोर्सेस बताए हैं ना, इन्हें पढ़ लेना अच्छे से, क्लियर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो जाएगा, कोई किताब वगैरह पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये पढ़ लेना और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लगाना as much as you can. और अगर आपके पास किरण पब्लिकेशन की जो बुक आती है चैप्टर वाइज वो है, तो आई वुड सजेस्ट कि उनसे जो Current affairs, sorry current affair बोल रहा हूँ, sitting arrangement, one word substitutions, वो सारे कर लेना, वो बहुत काम के आएंगे, बहुत फायदेमंद होगा आप लोगों के लिए, ठीक है, बहुत काम आएगा वो, ठीक है। और एट द एंड जाते जाते हम मॉक के बारे में बात करते हैं। आपको ना कम से कम पचास मॉक देने हैं, कम से कम पचास मॉक देने हैं, ठीक है। कहां कहां से दे सकते हो आप? देखो सबसे पहले तो आपको ना मेरे ही ऐप पर MATHS BY ABHINAV Rajput पे दस मॉक मिल जाएगा, ठीक है। ध्यान रखना, अगर आप व्यू डेमो करके देने जाओगे तो दस के दस मॉक फ्री है। अगर आप चाहते हो एक जगह मिल जाए, ठीक है, तो फोर्टी नाइन रुपीज आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। फोर्टी नाइन रुपीज में दस मॉक है, बहुत नॉमिनल फीस है, आप दे सकते हो, ठीक है। अदरवाइज आप व्यू डेमो करके जाओगे तो सारे मॉक्स फ्री कर रखे हैं, वहां जाके आप मॉक दे सकते हो, आपकी मर्जी है, ओके। देन टेक्स्ट बुक का मॉक आपको देना है। देखो मंथ एंड आने वाला है, छब्बीस तारीख है, तीन चार दिन में इसका सेल आएगा, ले लेना, आपको मैं बता दूंगा। जब भी सेल आएगा ना या कुछ भी हो, एमबीए कोड लगा देना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा बारह तेरह परसेंट का, इससे ज्यादा डिस्काउंट आपको और नहीं मिल सकता। देन अभी लाइव मॉक स्टार्ट होंगे द पंडित्स के, ठीक है, पंडित्स वालों से मैंने बात किया है, वो स्टार्ट करेंगे, ठीक है, पांच छह अक्टूबर से स्टार्ट करेंगे। आरबीई का आएगा, ऑलिव बोर्ड का आएगा, तो लाइव मॉक देना है कैसे भी करके ना, कम से कम आपको पचास मॉक देने हैं। दस यहां से दे दो, बीस तीस यहां से दे दो, और लाइव मॉक होंगे वहां से भी आप पंद्रह बीस तो दे ही सकते हो। दस वीक है कम से कम, दस वीक में भी अगर दो दो दोगे हर सैटरडे संडे तो बीस मॉक्स हो गए, तीस मॉक इधर उधर से हो जाएंगे, तो कुल मिला के पचास मॉक देना है। बाकी देखो करंट अफेयर्स पे और मॉक के लिए मैं अलग से वीडियो जरूर बनाऊंगा आने वाले दो तीन हफ्ते में, पहले आप थोड़ा सा फ्लो में आ जाओ, ओके। तो देखो वीडियो की लेंथ हो गई है लंबी, होनी थी, ऑब्वियस सी बात है, मेरी वीडियो छोटी नहीं होती क्योंकि बहुत डिटेल्ड होती है, बहुत काम किया जाता है इस पर। आज मैंने सारे टॉपिक्स बता दिए एक्सेप्ट फॉर टाइपिंग और uh, वो कंप्यूटर का पेपर मैंने ऑलरेडी बता रखा है। एक चीज और देखना, मैंने ना ये बताना उसमें शायद छूट गया है टाइपिंग वाले वीडियो में। टाइपिंग के लिए ना एक चीज ध्यान रखना, जो सीपीटी वाले पोस्ट है ना उसमें आपको पांच परसेंट एरर अलाउ होता है और बाकी पोस्ट के लिए बीस परसेंट, बस इतना ही है। हालांकि मैंने ये बताया कि उसके लिए हाईएस्ट है, बट ये आ, मतलब हायर कट ऑफ होता है, बट ये नहीं बताया कि पांच परसेंट है। पिंड कमेंट में मैंने बता दिया वो चीज, वो छूट गया मेरे से, तो एक बार वो देख लेना। बाकी इस सेशन में इतना ही था। आई होप आपको अच्छा लगा है, अगर अच्छा लगा है तो आपको पता है क्या करना है। Thank you so much.